Bollywood news network में आपका स्वागत है। आज का एपिसोड drama और विवाद से भरा था। शिवानी की जू की समस्या से लेकर मुनीषा के गुस्से और विशाल और अरमान के बीच तीखी लड़ाई तक हमने सब कुछ कवर किया है। आइए शुरू करते हैं। Bigg Boss OTT season तीन में हाल ही में PayalMalik शो से बाहर हो गई हैं। उनके बाहर होने के साथ ही शो का माहौल बदल गया है। हर गुजरते दिन के साथ प्रतियोगी एक दूसरे के बारे में अपनी सच्ची भावनाओं के बारे में खुल रहे हैं। सबसे हालिया एपिसोड में शिवानी के बालों में जूं होने का मुद्दा घर में चर्चा का प्रमुख विषय बन गया। Bigg boss के घर में एक घटना घटी जब Bigg boss ने कृतिका मलिक को कन्फेशन रूम में बुलाया और शिवानी कुमार को उनके बालों में जूं का इलाज करने में मदद करने के लिए शैम्पू की कुछ बोतलें दी। Bigg boss ने कृतिका को निर्देश दिया कि वह शैम्पू शिवानी कुमारी को दें और अन्य प्रतियोगियों को इस मुद्दे के बारे में थोड़ा सतर्क रहने के लिए कहें। कृतिका ने कन्फेशन रूम से बाहर निकलकर Bigg boss के निर्देशों को घर वालों को बताया। जहां ज्यादातर लोगों ने इस मामले को हल्के में लिया, वहीं Munisha Khatwani काफी चिंतित और इस मुद्दे से हैरान नजर आईं। हालांकि मुनीषा कहती रही कि शिवानी ने उससे झूठ बोला था। जब उसने उससे पूछा था कि क्या उसके बालों में जू है, तो उसने बहाना बनाया कि यह रूसी है। जब सना मकबूल ने उसे शांत करने की कोशिश की तो मुनीषा ने उसे चुप करा दिया, इस बात पर जोर देते हुए कि यह स्वच्छता का मामला है क्योंकि घर के अंदर सभी लोग एक दूसरे के करीब रहते हैं। हालांकि सभी ने शिवानी की समस्या को समझा और उसका समर्थन किया। विशाल मुनीषा के पास गया और उससे इस मामले पर चर्चा करना बंद करने के लिए कहा क्योंकि यह इसके लायक भी नहीं है। उसने उससे अनुरोध किया कि वह इस मामले पर चर्चा जारी न रखे क्योंकि यह बहुत ही व्यक्तिगत है और इस पर शो में इस तरह से चर्चा नहीं की जानी चाहिए। सना मकबूल, चंद्रिका, कृतिका, पोलोमी, सना सुल्तान सभी ने उसका समर्थन किया, जिसमें लड़के भी शामिल थे। हाल ही के एपिसोड में Armaan Malik और Vishal Pandey के बीच बहुत बड़ी लड़ाई देखने को मिली, जब बाद वाले ने अपना फोन छिपा लिया। घटना तब शुरू हुई जब अरमान ने विशाल को मच्छर कहना शुरू कर दिया, जो उसके प्रति उसकी चिढ़ का संकेत था। अरमान का गुस्सा हाल ही में हुई एक घटना से उपजा था, जिसमें विशाल ने कथित तौर पर अरमान का फोन छिपा दिया था। उन्होंने विशाल पर उनके कंटेंट में मौलिकता की कमी का आरोप लगाया, यह सुझाव देते हुए कि विशाल कुछ नया बनाने के बजाय केवल दूसरों के काम की नकल करते हैं।
विशाल को और भड़काने के लिए अरमान ने टिकटॉक पर उनके लोकप्रिय कच्चा बादाम प्रदर्शन की नकल की, जिससे आग में घी डालने का काम हुआ। Bigg Boss OTT 3 से अधिक अपडेट के लिए बने रहें। बॉलीवुड और RealityTV की दुनिया से ताज़ा खबरों और गपशप के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।